दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा आयोजित टीजीटी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए प्रीवियस ईयर्स पेपर्स रिवीजन श्रृंखला के अंतर्गत आज की वीडियो में प्रस्तुत है टीजीटी नागरिक शास्त्र 2009 का प्रश्न पत्र। आप इस प्रश्न पत्र को दोहरा लीजिए तथा जो प्रश्न कठिन हो उन्हें अलग से नोट कर लीजिए ताकि परीक्षाओं में आप आसानी से रिवाइज करके सही-सही प्रश्नों को अटेम्प्ट कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, पहला प्रश्न है, लेवायथन का लेखक कौन था? बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत आसान प्रश्न है ये आपका, लेवायथन का लेखक। तो दोस्तों, लेवायथन की रचना हाब्स द्वारा की गई थी। तो याद रखिएगा, थॉमस हाब्स जो है वो लेवायथन की रचना की है। इसके अलावा हाब्स ने कुछ अन्य पुस्तकों की रचना की है जिसमें De Cive, Leviathan, De Corpore Politico, De Homine और कानून के तत्व तथा गृह युद्ध पर एक वार्ता आदि पुस्तकें उसकी बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजनीति विज्ञान का आरंभ और अंत राज्य के साथ होता है। बहुत ही साधारण और आसान सी प्रारंभिक परिभाषाओं में है राजनीति विज्ञान के। तो आप जानते हैं कि यह परिभाषा राजनीति विज्ञान की कि राजनीति विज्ञान का प्रारंभ और अंत राज्य के साथ होता है, गार्नर द्वारा दी गई है। अगला प्रश्न है, राज्य के सावयव सिद्धांत या ऑर्गेनिक थियरी का समर्थक कौन है? ऑप्शन है आपके मार्क्स और एंगल्स, हाब्स और लॉक, रूसो और ग्राम्सी, ब्लंटसली और हर्बर्ट स्पेंसर। तो दोस्तों जो युग्म है ये है ऑप्शन फोर, ब्लंटसली और हर्बर्ट स्पेंसर, ये राज्य के सावयव सिद्धांत या आंगिक सिद्धांत के समर्थक हैं। इस सिद्धांत के अनुसार जिस प्रकार शरीर के विभिन्न अंग होते हैं और शरीर इन अंगों से मिलकर बना होता है, उसी प्रकार राज्य के भी कई अंग होते हैं और वह उनसे मिलकर बना होता है। अगला प्रश्न है, शक्ति विभाजन के सिद्धांत को विस्तार पूर्वक उपस्थित कर उसे राजनीति विज्ञान का मौलिक सिद्धांत बना देने का श्रेय किस राजनीतिक विचारक को जाता है? तो ऑप्शन है आपके बोंदा, लाक, मांटेस्क्यू और बेंथम। तो सही उत्तर है दोस्तों मांटेस्क्यू। मांटेस्क्यू ने शासन शक्ति के पृथक्करण का विचार दिया है और इसका विधिवत प्रतिपादन जो है मांटेस्क्यू द्वारा किया गया था और उसने ये माना कि जो शक्तियों का विभाजन हो, होता है वो नागरिकों की स्वतंत्रता के लिए बहुत ही आवश्यक है। अगला प्रश्न एक कथन है कि राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है। राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है, ये कथन किसका है? आप जानते हैं हीगल का कथन है कि राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है। उसके अनुसार ये मानना था कि पृथ्वी पर विद्यमान एक दैवी विचार है राज्य, और वह हीगल जर्मनी का निवासी था।
आदर्शवादी विचारक हीगल था और वह राज्य को पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण मानता था। अगला प्रश्न है, लोकप्रिय संप्रभुता की अवधारणा का सूत्रधार कौन था? लोकप्रिय संप्रभुता या जन संप्रभुता की अवधारणा जो है उसका सूत्रधार माना जाता है रूसो को। रूसो, जीन जैक्स रूसो दोस्तों, उसे लोकप्रिय संप्रभुता की अवधारणा का प्रतिपादक माना जाता है और ये माना जाता है कि राज्य की संप्रभुता को जो सामान्य इच्छा में निहित करने का विचार था, रूसो ने इस संप्रभुता को सामान्य इच्छा में निहित करके उसे लोकप्रिय संप्रभुता के सिद्धांत को प्रारंभ किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने दो प्रकार के समझौते यानी एक सामाजिक और दूसरा राजनीतिक या सरकारी का प्रतिपादन किया है? बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऑप्शन है आपके लॉक, रूसो, हाब्स और मैकियावेली। तो सही उत्तर है दोस्तों जॉन लॉक। जॉन लॉक जो है अपने समझौते में दो प्रकार के समझौते, एक सामाजिक और एक सरकारी समझौते का विचार प्रतिपादित करता है। अगला प्रश्न है, राज्य की उत्पत्ति के बारे में सामाजिक समझौते के सिद्धांत निम्नलिखित में से किस सिद्धांत के विरुद्ध एक प्रतिक्रिया के रूप में सामने आया था? ऑप्शन है आपके शक्ति सिद्धांत, ऐतिहासिक सिद्धांत, दैवीय सिद्धांत यानी डिवाइन थियरी तथा मार्क्सवादी सिद्धांत। तो सही उत्तर है जो राज्य की उत्पत्ति के बारे में सामाजिक समझौता सिद्धांत है वो दैवीय उत्पत्ति के सिद्धांत के विरुद्ध एक प्रतिक्रिया के स्वरूप आया था। पहले राज्य के दैवीय उत्पत्ति के सिद्धांत में ये माना जाता था कि राज्य जो है वो ईश्वर द्वारा बनाई गई संरचना है और राजा जो होता है वो ईश्वर का प्रतिनिधि होता है। इसने राजा को निरंकुश शक्तियां प्रदान कर दी थी दैवी सिद्धांत ने, और कई विचारकों या कई राजाओं ने ये घोषणा की कि मैं ही राज्य हूँ और मेरा आदेश ही कानून है। लेकिन इस विचार के विरुद्ध जो नया सिद्धांत आया वो सामाजिक समझौते का सिद्धांत था राज्य की उत्पत्ति के संबंध में। अगला प्रश्न है दोस्तों, रूसो किस देश का निवासी था? बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऑप्शन है आपके इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी और स्पेन। तो दोस्तों रूसो का जो जन्म था वो जेनेवा फ्रांस में 1712 में हुआ था और उसकी मृत्यु 1778 में हुई थी। रूसो को फ्रांसीसी क्रांति के क्रांतिकारी विचारक के रूप में, प्रेरणा स्रोत के रूप में माना जाता है और उसका जो एक महत्वपूर्ण विचार है कि प्रकृति की ओर लौटो और देखिए प्रकृति की ओर लौटो, और एक और कथन है कि मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है और वह सर्वत्र बेड़ियों में जकड़ा हुआ है। ये कथन रूसो के हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, रक्त संबंध समाज को और समाज राज्य को जन्म देता है। तो ये प्रसिद्ध कथन मैकाइवर का है। बहुत ही महत्वपूर्ण कि रक्त संबंध समाज को और समाज राज्य को जन्म देता है।
अगला प्रश्न है, स्टेट शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? प्लेटो, मनु, मैकियावेली और अरस्तु। तो दोस्तों आधुनिक अर्थों में स्टेट शब्द का प्रयोग सबसे पहले मैकियावेली ने किया था। बहुत ही महत्वपूर्ण है। राज्य को अंग्रेजी में स्टेट कहा जाता है और अंग्रेजी शब्द स्टेट लैटिन भाषा के स्टेटस शब्द से निकला है और आधुनिक अर्थ में स्टेटस शब्द का प्रयोग सबसे पहले इटली के एक प्रमुख यथार्थवादी विचारक मैकियावेली की देन है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार तथ्यात्मक संप्रभुता किसमें निवास करती है? संसद में, राष्ट्रपति में, प्रधानमंत्री में और जनता में। तो दोस्तों भारतीय संविधान में जो तथ्यात्मक या अंतिम संप्रभुता का निवास है वो भारत की जनता में है और इसकी प्रस्तावना भी यहीं से शुरू होती है कि हम भारत के लोग, यानी अंतिम संप्रभु जो भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में है वो भारत की जनता है। अगला प्रश्न एक कथन है कि अधिकार वह दावा है जिसे समाज स्वीकार करता है और राज्य लागू करता है। ये कथन किसका है? ऑप्शन है आपके बोसांके, ग्रीन, लास्की और मैकाइवर। सही उत्तर है बोसांके। बोसांके का कथन था कि अधिकार वह मांग या दावा है जिसे समाज स्वीकार करता है और राज्य लागू करता है। अगला प्रश्न है, राजनीतिक कानून का संबंध किससे है? दोस्तों राजनीतिक कानून जो हैं वो व्यक्ति के बाहरी आचार विचार से संबंधित होते हैं, तो इसी ही पॉलिटिकल लॉ कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कौन न्याय का सार्वलौकिक तत्व है? ऑप्शन है आपके न्याय समानता पर बल देता है, न्याय असमानता का पर्यायवाची है, न्याय बंधनों पर बल देता है और न्याय बंधनों का अभाव है। तो दोस्तों न्याय बंधनों पर बल देता है। न्याय से तात्पर्य ऐसी सामाजिक व्यवस्था जिसके द्वारा मनुष्य के पारस्परिक संबंधों को उचित व्यवस्था का उद्देश्य में की जाती है कि संगठित समाज की इकाई के रूप में व्यक्ति के अधिकारों में सामंजस्य बना रहे और व्यक्तित्व का विकास हो तथा समाजगत निकाय में सुस्पष्टता या सुसंबद्धता बनी रहे। तो इस प्रकार न्याय कुछ प्रकार के बंधनों पर बल देता है। अगला प्रश्न है, अधिनायक तंत्र निम्नलिखित में से किसका विलोम है? ऑप्शन है आपके लोकतंत्र, आदर्शवाद, साम्यवाद और व्यवहारवाद। तो सही उत्तर है अधिनायक तंत्र लोकतंत्र का विलोम है। अधिनायक तंत्र में जो शासन सत्ता होती है एक व्यक्ति में निहित होती है और वह अपनी शक्तियों का मनमाने ढंग से प्रयोग करता है, जबकि लोकतंत्र में सत्ता जो है व्यक्तियों में या व्यक्तियों के समूह में निहित होती है, जिसके कारण उसके शक्ति प्रयोग या सत्ता के प्रयोग में जो है नियंत्रण रहता है। अगला प्रश्न है, किस विचारधारा ने निजी संपत्ति को प्रगति की आवश्यक शर्त माना था? ऑप्शन है आपके समाजवाद, उदारवाद, व्यवहारवाद और सामंतवाद। तो सही उत्तर है उदारवाद या लिबरलिज्म, जिसने निजी संपत्ति को प्रगति की आवश्यक शर्त माना है।
अगला प्रश्न है, रिपब्लिक का लेखक कौन था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और बहुत आसान है। आप जब वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट पढ़ते हैं तो सबसे पहले यहीं से शुरुआत होती है। दोस्तों, रिपब्लिक का लेखक कौन था? तो इसका लेखक प्लेटो था। प्लेटो जो है सबसे महत्वपूर्ण राजनीतिक विचारकों में है। ये शुरुआती जो राजनीतिक विचार हमें प्राप्त होते हैं वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के, वो प्लेटो से मिलते हैं। चूँकि प्लेटो एक आदर्शवादी विचारक है, उसे राजनीतिक दर्शन का पिता कहा जाता है, लेकिन अरस्तु के राजनीतिक विचारों में यथार्थवादी भावना का दर्शन होता है, इसलिए अरस्तु को राजनीति विज्ञान का जनक या प्रथम राजनीति वैज्ञानिक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, अरस्तु क्रांति के किस सिद्धांत का समर्थक है? ऑप्शन है आपके परंपरावादी, नव उदारवादी, मार्क्सवादी और प्रकार्यवादी। सो सही उत्तर है अरस्तु क्रांति के नव उदारवादी सिद्धांत का समर्थक है। उसके अनुसार राज्य, संविधान और शासन सत्ता में होने वाला प्रत्येक प्रकार का परिवर्तन क्रांति है। उस समय अरस्तु के समय में क्रांति का अर्थ अलग था। आज क्रांति का अर्थ होता है किसी प्रकार की व्यवस्था में, संविधान में आमूलचूल परिवर्तन। अगला प्रश्न है, महान ग्रंथ अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? बहुत ही महत्वपूर्ण है। अर्थशास्त्र के लेखक कौटिल्य थे और चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन निर्माण में, उसको राजा बनाने में कौटिल्य का महत्वपूर्ण स्थान है। और कौटिल्य राजनीति शास्त्र का और कूटनीति शास्त्र का प्रकांड विद्वान था। उसने राज शासन के लिए या शासन को चलाने के लिए अर्थशास्त्र नामक ग्रंथ की रचना की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों कि राज्य का आधार शक्ति नहीं बल्कि इच्छा है। Will not force is the basis of state. तो ये कथन किसका है? ये कथन है दोस्तों टी एच ग्रीन का। बहुत ही आसान सा कोटेशन है, आप इसको याद रखिएगा। टी एच ग्रीन एक आदर्शवादी अंग्रेज विचारक था और वो मानता है कि राज्य का वास्तविक आधार बल, बल नहीं बल्कि इच्छा है। अगला प्रश्न है, स्टेट एंड रिवोल्यूशन पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है आपके स्टालिन, लेनिन, ग्रामसी और बर्नस्टीन। तो सही उत्तर है लेनिन, व्लादिमीर इलियच लेनिन, जिसका जन्म 1870 और मृत्यु 1924 में हुई थी और ये रूस के बोल्शेविक क्रांति के कर्णधार के रूप में प्रसिद्ध है और इसकी प्रसिद्ध कृति स्टेट एंड रिवोल्यूशन, जिसको कि हिंदी में राज्य और क्रांति कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किस राजनीतिक दार्शनिक ने धर्म को जनसाधारण का नशा या जनता की अफीम कहा है? Opium of the people. तो धर्म जनता की अफीम है, ये कथन कार्ल मार्क्स का है। वो कहता है कि धर्म जनता को मतांध और उसे गर्त में ढकेल देती है, जिससे मनुष्य भाग्यवादी हो जाता है और मेहनत करना छोड़ देता है। तो कुल मिलाकर धर्म को वह जनता के शोषण का एक साधन मानता है, इसलिए वो अफीम, जनता की अफीम कहता है धर्म को। अगला प्रश्न है, आचार्य कौटिल्य ने राज्य को किस रूप में देखा है? ऑप्शन है आपके एक दैवी संस्था, एक वर्गीय संस्था, एक मातृ संस्था और चौथा है एक मानवीय संस्था। तो आचार्य कौटिल्य यथार्थवादी विचारक थे। उन्होंने राज्य की उत्पत्ति के संबंध में सामाजिक समझौते का सिद्धांत स्वीकार किया है और राज्य के सावयवी रूप में विश्वास किया है और वो राज्य को एक मानवीय संस्था के रूप में देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के लिए मसविदा तैयार करने वाली समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो मसविदा को दोस्तों मसविदा या प्रारूप, तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। याद रखिएगा, मसविदा या प्रारूप एक ही होता है, ड्राफ्ट कमेटी, इसके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। और संविधान का प्रारूप आपको पता होना चाहिए, डॉक्टर बी एन राव द्वारा तैयार किया गया था। संविधान की प्रारूप समिति में सात सदस्य थे और इसके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में से कौन सा शब्द जोड़ा गया था? ऑप्शन है लोकतांत्रिक, न्याय, समाजवाद और राजनैतिक। तो सही उत्तर है दोस्तों समाजवाद शब्द। बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा संविधान में तीन शब्द जोड़े गए थे। कौन कौन से? समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और अखंडता। याद रखिएगा, तीन शब्द जोड़े गए थे संविधान की प्रस्तावना में, समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और अखंडता शब्द। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में किस संशोधन के परिणाम स्वरूप संपत्ति का अधिकार मूल अधिकारों की सूची से हटा दिया गया था? तो सही उत्तर है चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 द्वारा जो संपत्ति का मूल अधिकार था इसको समाप्त करके अनुच्छेद 300 क के तहत एक विधिक अधिकार बना दिया गया था। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में प्रथम संशोधन कब हुआ था? तो सही उत्तर है जून 1951 में, 18 जून 1951 में संविधान का प्रथम संशोधन हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों कि किस संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत भूतपूर्व देसी राजाओं को प्रीवी पर्स को समाप्त कर दिया गया था? ऑप्शन है आपके 25वां, 26वां, 27वां और 28वां। तो सही उत्तर है 26वें संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत भूतपूर्व देसी राजाओं के प्रीवी पर्सेज को समाप्त कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा वयस्क मताधिकार की आयु सीमा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी? तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण संविधान संशोधन इकसठवां संविधान संशोधन था और ये उन्नीस सौ नवासी में पारित किया गया था। इकसठवां संविधान संशोधन, इसके अनुसार मताधिकार की जो न्यूनतम आयु थी 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी।
अगला प्रश्न है कि किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा सिक्किम को भारतीय राज्य प्रणाली का अभिन्न अंग स्वीकार किया गया था? तो दोस्तों 35वें संविधान संशोधन द्वारा सिक्किम को भारतीय संघ का सह राज्य या को स्टेट का दर्जा दिया गया था और 1975 में 36वें संविधान संशोधन द्वारा सिक्किम को भारत का 22वां राज्य बनाया गया था। तो याद रखिएगा, सही उत्तर है 36वें संविधान संशोधन द्वारा सिक्किम को भारत का एक पूर्ण राज्य बनाया गया था, जो कि 22वां स्टेट था। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की व्यवस्था किस देश के संविधान से ली गई है? मौलिक अधिकार संयुक्त राज्य अमेरिका। तो दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका से मौलिक अधिकार और न्यायिक पुनरावलोकन का विचार लिया गया है। संसदीय व्यवस्था यानी पार्लियामेंट्री सिस्टम, विधि का शासन ब्रिटेन से और सोवियत संघ के संविधान से मूल कर्तव्य और संघीय व्यवस्था जो है वो कनाडा के संविधान से भारत में ग्रहण किया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से नैतिक कर्तव्य क्या है? देखिए, कर देना, माता-पिता द्वारा बच्चों को शिक्षा प्रदान करना, सैनिक सेवा करना और इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है माता-पिता द्वारा बच्चों को शिक्षा प्रदान करना एक नैतिक कर्तव्य है और इसका उल्लेख अनुच्छेद इक्यावन क के व्यक्तियों के मूल कर्तव्यों में किया गया है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा विघटित हो जाती है? तो सही उत्तर है दोस्तों, कभी नहीं। राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, ये कभी विघटित नहीं होती है और इसके सदस्यों का जो कार्यकाल होता है छः वर्ष होता है तथा इसमें कुल सदस्यों में से एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष पर या प्रत्येक द्वितीय वर्ष की समाप्ति पर सेवानिवृत्त हो जाते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति का वेतन कितना है? तो दोस्तों यहाँ पर भारत के राष्ट्रपति का वेतन देखिए ये पुराना है, अब संविधान अब संशोधन कर दिया गया है। भारत के राष्ट्रपति का वेतन बहुत अधिक हो गया है, लेकिन ये प्रश्न आपके लिए मैं कमेंट बॉक्स में आप उत्तर दीजिएगा कि भारत के राष्ट्रपति का वेतन कितना है। ये प्रश्न इम्पॉर्टेंट प्रश्नों में है और आगे संभावित है, इसलिए आप इसका उत्तर खोज के हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन-कौन से लोग भाग लेते हैं? तो सीधे-सीधे आप जब राष्ट्रपति का निर्वाचन पढ़ते हैं तो राष्ट्रपति के निर्वाचन में दोस्तों संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य होते हैं और राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों जिसमें दिल्ली और पुडुचेरी के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य आते हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, देखिए संसद के दोनों सदनों के यानी लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और सभी राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य इसमें भाग लेते हैं। इसमें मनोनीत सदस्य शामिल नहीं होते हैं राष्ट्रपति के चुनाव के लिए जो निर्वाचक मंडल बनता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां निम्नलिखित में से किस देश की देन है? तो सही उत्तर है जर्मनी के बीमर संविधान की देन है भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां। तो भारतीय संविधान के स्रोतों में राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां जो हैं जर्मनी के बीमर संविधान से ली गई हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में सर्वोच्च किसे माना गया है? ऑप्शन है आपके न्यायपालिका, संसद, संविधान और राष्ट्रपति। तो संसद को सर्वोच्च ब्रिटेन में माना गया है क्योंकि वहाँ संसदात्मक प्रकार की शासन व्यवस्था है, लेकिन भारत में जो शक्तियाँ हैं वो संविधान के द्वारा प्राप्त होती हैं, इसलिए भारत में संविधान को सर्वोच्च माना गया है। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का अधिकार किसको है? सर्वोच्च न्यायालय को, लोकसभा अध्यक्ष को, संसद के दोनों सदनों को और प्रधानमंत्री को। तो सही उत्तर है भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का जो अधिकार है वो संसद के दोनों सदनों को है। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? तो आप जानते हैं भारत में जो राष्ट्रपति है वो कला, साहित्य, विज्ञान और सामाजिक सेवा के क्षेत्र में विशेष योगदान देने वाले बारह व्यक्तियों को राज्यसभा में मनोनीत करता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो दोस्तों भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक का आह्वान राष्ट्रपति करता है, लेकिन उसकी अध्यक्षता लोकसभा का अध्यक्ष यानी स्पीकर करता है। अगला प्रश्न है, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे। और उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का वेतन कितना है? ये है एक लाख रुपए प्रति माह। अगला प्रश्न है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना की मुख्य प्राथमिकता क्या थी? द्वितीय पंचवर्षीय योजना दोस्तों ये तीव्र गति से औद्योगिकरण करना, जबकि प्रथम पंचवर्षीय योजना कृषि और सिंचाई परियोजनाओं का विस्तार थी। लेकिन तीव्र गति से औद्योगिकरण द्वितीय पंचवर्षीय योजना की विशेषता थी और इसमें कई बड़े उद्योगों जैसे दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला आदि जो स्टील प्लांट थे, इनकी स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, किस संवैधानिक पदाधिकारी को उसके पद से पदच्युत करने के लिए महाभियोग की प्रक्रिया का पालन आवश्यक नहीं है? ऑप्शन है आपके राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष और सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश। तो सही उत्तर है उपराष्ट्रपति। दोस्तों उपराष्ट्रपति के जो उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटाने के लिए महाभियोग की प्रक्रिया नहीं अपनाई जाती है और उसको हटाने के लिए जो संकल्प है राज्यसभा में पेश किया जाता है, लेकिन उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का संकल्प राज्यसभा में पेश करने से पहले उसकी सूचना उन्हें चौदह दिन पूर्व देना आवश्यक होता है। और एक फैक्ट और है कि भारत के संविधान में अभी तक किसी भी उपराष्ट्रपति को पदच्युत नहीं किया गया है। अगला प्रश्न बहुत ही आसान प्रश्न है। देखिए, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका विनिश्चय अंतिम रूप से कौन करता है? तो सही उत्तर है लोकसभा अध्यक्ष या स्पीकर किसी विधेयक के धन विधेयक होने का अंतिम निर्णय करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? श्रीमती सुचिता कृपलानी। उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री पंडित सुचेता कृपलानी थी और उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री पंडित गोविंद बल्लभ पंत थे। अगला प्रश्न है नागालैंड की राजधानी, तो ये है कोहिमा, याद रखिएगा नागालैंड की राजधानी कोहिमा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन सा निर्वाचन आयोग का कार्य नहीं है? ऑप्शन देखते हैं, निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन, राजनीतिक दलों को मान्यता देना, उम्मीदवारों का चयन करना और उपचुनाव कराना। तो निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन, राजनीतिक दलों को मान्यता और उपचुनाव करवाना ये निर्वाचन आयोग के कार्य हैं, लेकिन उम्मीदवारों का चयन करना निर्वाचन आयोग का कार्य नहीं है। अगला प्रश्न है, राजनीतिक दल निम्न में से किसके लिए जरूरी हैं? ऑप्शन है आपके सैनिक शासन के लिए, तानाशाही के लिए, लोकतंत्र के लिए और इनमें से किसी के लिए नहीं। तो दोस्तों लोकतंत्र के लिए राजनीतिक दलों का होना बहुत ही आवश्यक है और ये जो व्यवस्था है, दलीय व्यवस्था है, लोकतंत्रों में बहुत अधिक सफल भी है। अगला प्रश्न है, प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण किसका पर्याय है? शहरी प्रशासन का, पंचायती राज का, साम्यवादी व्यवस्था का और उदारीकरण का। तो दोस्तों प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण जिसमें सत्ता का स्थानांतरण निचले स्तरों पर किया जाता है, ये पंचायती राज का पर्याय है। अगला प्रश्न देखते हैं, सरकारिया आयोग रिपोर्ट किससे संबंधित है? तो आप जानते हैं केंद्र राज्य संबंधों पर विचार करने के लिए उन्नीस सौ तिरासी में आर एस सरकारिया की अध्यक्षता में तीन सदस्यीय समिति का गठन किया गया था और ये केंद्र राज्य संबंधों पर या केंद्र राज्य संबंधों की समीक्षा करने के लिए गठित की गई थी। अगला प्रश्न है, किस भारतीय राज्य का अपना भी संविधान है? तो ये प्रश्न अब बाहर हो गया है। पहले था जम्मू कश्मीर राज्य का अपना संविधान था, लेकिन अब जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष राज्य का दर्जा अनुच्छेद 370 के तहत समाप्त कर दिया गया है और जम्मू कश्मीर को दो राज्यों, दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभक्त कर भारत के अंतर्गत उसे शामिल कर लिया गया है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। अगला प्रश्न, प्रशासनिक कानून किसके मध्य संबंध निश्चित करता है? तो दोस्तों राज्य का अपने कर्मचारियों के साथ संबंधों का निर्धारण एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के द्वारा होता है। अगला प्रश्न है, माइन काम्फ पुस्तक के लेखक कौन से हैं? माइन काम्फ, मीन कैम्प या माई स्ट्रगल? दोस्तों माई स्ट्रगल या माइन काम्फ की रचना हिटलर ने किया था, तो हिटलर की रचना है माइन काम्फ। अगला प्रश्न है, केंद्र राज्य संबंध में विवाद का कौन सा कारण महत्वपूर्ण रहा है? राष्ट्रपति का पद, प्रधानमंत्री का पद, राज्यपाल का पद और मुख्यमंत्री का पद। तो सही उत्तर है राज्यपाल का पद जो है केंद्र राज्य संबंधों में विवाद का कारण रहा है।
संविधान के अनुच्छेद 155 के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और यह नियुक्ति केंद्र सरकार की अनुशंसा पर की जाती है। अगला प्रश्न बहुत ही आसान है, एक नारा है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर है नेताजी सुभाष चंद्र बोस का। और 2 जुलाई 1943 को आज़ाद हिंद फौज के सैनिकों को संबोधित करते हुए बोस ने कहा था कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। अगला प्रश्न है, हम इस सत्य को प्रमाणित करते हैं कि सब मनुष्य समान पैदा हुए हैं, किससे संबंधित है? ऑप्शन है आपके फ्रांसीसी क्रांति, अमेरिकी स्वतंत्रता घोषणा पत्र, इंग्लैंड की क्रांति और रूसी क्रांति। तो सही उत्तर है फ्रांसीसी क्रांति। फ्रांसीसी क्रांति में इस नारे को दोहराया गया कि हम इस सत्य को प्रमाणित करते हैं कि सभी मनुष्य समान पैदा हुए हैं। स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व जो है ये फ्रांसीसी क्रांति का नारा था। भारत की खोज यानी डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो ये हैं भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। इन्होंने भारत की खोज पुस्तक लिखी थी। Critique of political economy, political economy यानी राजनीतिक अर्थशास्त्र की आलोचना पुस्तक के लेखक कौन हैं? Adam Smith, Ricardo, Karl Marx और जे एस मिल। तो कार्ल मार्क्स की रचना है क्रिटिक ऑफ पॉलिटिकल इकॉनमी। दोस्तों मार्क्स की अन्य रचनाओं में the holy family, poverty of philosophy, the communist manifesto, critique of political economy, value price and profit तथा सबसे महत्वपूर्ण दास कैपिटल है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान बहिष्कृत भारत नामक विचार पत्रिका कौन निकालता था? बहिष्कृत भारत डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान बहिष्कृत भारत नाम का एक पत्र निकाला था। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, टीजीटी सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत जो नागरिक शास्त्र का प्रश्न था उसका बासठ तिरसठवां प्रश्न है कि राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान ब्रिटिश सरकार द्वारा गोलमेज सम्मेलनों की श्रृंखला में महात्मा गांधी ने किस सम्मेलन में भाग लिया था? तो दोस्तों महात्मा गांधी ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। ये सम्मेलन 5 मार्च 1931 को हुआ था और गांधी जी दूसरे गोलमेज सम्मेलन जो 7 दिसंबर 1931 से 23 सितंबर 1931 तक लंदन में आयोजित हुआ था उसमें गांधी जी ने भाग लिया था। तो ये था आज का वीडियो टीजीटी परीक्षा जो राजनीति विज्ञान या नागरिक शास्त्र का कहा जाए, सामाजिक विज्ञान, टीजीटी सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत नागरिक शास्त्र का वर्ष 2009 का नागरिक शास्त्र का प्रश्न पत्र। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए ताकि आगामी परीक्षाओं में यदि ये प्रश्न पूछे जाएं तो आप उनको सही सही अटेम्प्ट कर सकें और परीक्षा में अपनी सफलता को सुनिश्चित कर सकें। दोस्तों वीडियो आपके लिए कितना लाभकारी हो रहा है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
इसके अलावा आपको एक प्रश्न दिया गया है, उस प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।